तो फ्रेंड्स देख रहे हैं कि हमारी शकरकंदी कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और ब्यूटीफुल सी लग रही है देखने में। इनका कलर भी बहुत प्यारा आया है और बहुत इजीली ये छिल जा रहा है। तो फ्रेंड, आज हम शकरकंदी को बिना किसी माइक्रोवेव के, बिना तंदूर, बिना आग के बिल्कुल उसी की तरह टेस्टी शकरकंदी आज हम भुनने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से एक बार शकरकंदी ज़रूर भुनिएगा। तो इससे भुनने के लिए सबसे पहले आप अपनी शकरकंदियों को धुल लीजिएगा और उनका पानी पोंछ लीजिएगा फ्रेंड। उसके बाद हम क्या करेंगे कि हमें यहाँ पर लेना है एक एल्युमिनियम फॉइल। एल्युमिनियम फॉइल तो हर कोई जानता ही है फ्रेंड। इसके पहले भी मेरी इस तरह की एक वीडियो आई है जिसमें कि मैंने इस तरह से भुट्टे को भुनना आपको बताया है। तो भुट्टा भी बहुत ज़्यादा यम्मी लगता है एल्युमिनियम फॉइल में अगर आप भून करके खाते हैं। तो उसी तरह से हम आज यहाँ पर शकरकंदी को भून रहे हैं। हमें सारी शकरकंदियों को पोंछ करके फिर एल्युमिनियम फॉइल लेना है। उसमें एक एक करके हमें शकरकंदियों को इस तरह से लपेट देना है। फ्रेंड्स, जब शकरकंदी अपने पानी में, हमें एक्स्ट्रा पानी नहीं ऐड करना है, इसके अंदर जो पानी रहती है, जब ये उन्हीं पानी से भुनती है हमारी शकरकंदी तो बहुत ज़्यादा मीठी लगती है खाने में, क्योंकि अंदर से इसका पानी सूख गया रहता है। हमने सारे ही शकरकंदियों को एक एक करके एल्युमिनियम फॉइल में लपेट दिया है। तो शकरकंदी फ्रेंड, चाहे आपके पास एक केजी हो या दो केजी हो, अगर ये पाँच शकरकंदी मेरे पास हैं तो इनको अगर पाँच से सात मिनट लग रहा है भुनने में, तो आपके पास अगर दो केजी भी शकरकंदी रहेगा तो भी इतना ही टाइम लगेगा आपका भुनने में। सात मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट लगेगा, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है फ्रेंड। यहाँ हम कुकर ले लिए हैं तो बस कुकर में आप अपनी शकरकंदियों को डालते जाइएगा। और शकरकंदी अब यहाँ पर चाहे पाँच हो चाहे पूरी कुकर भरी हो, जितना ज़्यादा शकरकंदी रहता है टाइम उतना कम लगता है, ये आप जान लीजिए। तो मेरे पास यहाँ पाँच शकरकंदी हैं तो हम पाँचों को कुकर में डाल दिए हैं। और फ्रेंड, बिल्कुल मीडियम आंच पर हमें शकरकंदी में एक सीटी ले आना है। तो आप इसे हर पाँच मिनट के बाद आकर के चेक कर लीजिएगा कि आपकी शकरकंदी, सॉरी फ्रेंड्स, शकरकंदी प्रेशर बना रही है या नहीं। अगर प्रेशर नहीं बना रही होगी तो एक बार कुकर को खोल करके इधर उधर हिला दीजिएगा, फिर से बंद करेंगे तो वो सीटी आपकी बनाने लगेगी। तो बस आपको यहाँ पर एक ही सीटी का वेट करना है। जब पाँच सात मिनट में आपकी शकरकंदी कुकर, सॉरी कुकर अगर एक सीटी दे देता है तो फिर उसके बाद आपको अपना गैस बंद कर देना है और आप उसका गैस बाहर निकाल देना है। नहीं तो क्या होगा, आपकी शकरकंदी ओवर कुक हो जाएगी अगर आप उसी में छोड़ देंगे। तो बस एक सीटी हमारा लग गया था और हम सारा इस अंदर का जो गैस है उसको निकाल दिए थे। और देखिए अभी मैं आपको अपनी अपनी शकरकंदियों को तुरंत दिखाती हूँ। मेरी शकरकंदी बहुत ज़्यादा डिलीशियस फ्रेंड, बहुत यम्मी लगती है इस तरह से खाने में। मैं अक्सर मैं इस तरह से, हमारे यहाँ तो हीटर भी यूज होता है, आग तो हम लोग नहीं यूज करते हैं, पर हम लोग अक्सर इस तरह से भून करके शकरकंदी हो या भुट्टा हो इस तरह से खाते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। ज़रूर से एक बार ट्राई करिएगा फ्रेंड। तो चलिए मैं आप लोगों को एक बार खोल करके दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड आपको खोल कर देखिए शकरकंदी मेरी फट गई है और बस वहीं से पकड़ करके आप इसे छिल भी लीजिएगा। छिलना बिल्कुल भी आसान है, ये एकदम इजीली छिल करके अपने आप ही छिलका निकल जाता है, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता शकरकंदी को छीलने में। तो फ्रेंड अब की बार जब भी आपको शकरकंदी खानी हो, आप फास्ट भी रखे हो, तो इस तरह से आप शकरकंदी भुनिएगा फ्रेंड। ये जैसे शकरकंदी आप पानी वगैरह में बॉयल करते हैं तो बिल्कुल पानी पानी सा लगता है खाने में ना, ये बिल्कुल भी वैसा नहीं लगेगा, इसका टेस्ट आपको दोगुना लगेगा और ये बहुत ज़्यादा मीठी भी लगेगी खाने में। तो एक एक करके मैंने अपनी सारी पन्नियों को हटा दिया है। आप चाहें तो इसे पन्नी को आप रख सकते हैं, उठा करके रख दीजिएगा, जिससे कि थोड़ा सा जो अंदर पानी होगा वो सूख जाएगा। तो आप दोबारा से भी आप इस तरह से शकरकंदी को भून सकते हैं। और फ्रेंड अगर आपको आलू खाने का शौक़ है तो आप आलू भी इसी तरह से भून सकते हैं। और बच्चे, बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं ये sweetpoteto, और जब ये मीठे नहीं होते तो वो भी नहीं खाते हैं। बट फ्रेंड अगर इस तरह से आप शकरकंदी को भुनेंगे ना तो वो मीठे भी लगेंगे और बच्चे तो बड़े चाव से खाएंगे। तो फ्रेंड्स बताइएगा आप लोगों को मेरी ये वाली वीडियो कैसी लगी। अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा फ्रेंड।